software objectives इस lesson को करने के बाद आप जान जाएंगे कि software क्या है software के मुक्तलिफ एक्साम क्या है आप समझ सकेंगे कि software क्या क्या काम सार अंजाम देता है और आप यह भी जान जाएंगे कि software का вर्ण किसे कहते हैं software आप hardware के बारे में तु जानْगे लेकिन कोई भी hardware software के बगएर काम नहीं कर सकता software computer का वो हिसा है जिसे ना तो आप छू सकते हैं ना पकड़ सकते हैं ये बिल्कुल इसी तरह हैं जिस तरह आप अपने जहन में कुछ सोचते हैं मसलन अगर आपने अपने किसी दोस के घर जाने का program बनाया है तो वो एक software है उसे ना तो आप छू सकते हैं ना पकड़ सकते हैं फिर आपका जहन उसी program के मताबिक आपके जिसन के मुक्तली फाजा को हिदायात देता है मसलन उठो, चलो, बस स्टॉप पर जाओ वगएरा इसी तरह software भी हदायात का मजमूआ है computer का processor इसी software के जिरिये computer को हदायात देता है और इससे काम लेता है अभी जो आप screen पर देख रहे हैं, यानि इस course को देख और सुन रहे हैं ये भी software की वज़ा से मुम्किन है आपने देखा होगा कि रोजमरा जिन्दगी में मुख्तलिफ चीजों के model होते हैं मसलन गाडियों में Honda के मुख्तलिफ model, Civic, City, Accord वगरा है इन में भी हर साल नए model आते हैं हर नए model में कुछ इजाफी खूबियां होती हैं और जो खामियां पिछले model में होती हैं, वो नए model में खत्म कर दी जाती हैं इसी तरह software के भी मुख्तलिफ model या version होते हैं हर नया version पिछले version से कुछ ज़्यादा खूबियों का हामिल होता है Main Categories Software के तीन बुनियादी अकसाम हैं ये System Software, Utility Software, Application Software के नामों से जानी जाती हैं आईए, अब हम आपको इनके बारे में तफसील से बताते हैं System Software System Software ऐसा software होता है जो कंप्यूटर के hardware को monitor करने और control करने का जिमदार होता है Operating System और device drivers System Software की मिसाले हैं Operating System आए हम देखते हैं कि Operating System क्या है Operating System होटेल के manager की मानन्द है जिस तरह एक होटेल का manager एक होटेल को manage करता है यानि वो देखता है कि कितने कमरे खाली हैं कौन-कौन सी गाड़ियां ठीक हैं स्टाफ के किस member ने आज क्या काम करना है वगेरा मुखतसरन ये कि वो होटेल के customer यानि user को तमाम सहूलियात फराहम करने का सिमधार होता है इसी तरह Operating System कंप्यूटर के अंदर तमाम कामों को manage करता है यानि डिस्क पर information किस तरह सेव होगी printer कब print करेगा data, memory में कब और कहां store होगा या कोई program कैसे चलेगा मुखतसरन ये कि Operating System कंप्यूटर के user और कंप्यूटर के hardware के दर्मियान तालोग काइम करता है और user को hardware इस्तमाल करने की सहूलत फराहम करता है Commonly Used Operating System इस वक्त market में मुक्तलिफ Operating Systems मौजूद है इन में से सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने बाला Operating System Microsoft Windows है और इसी Operating System के जिरिया आप ये lesson को सुन और देख रहे हैं Microsoft Windows Operating System के बहुत से versions आ चुके हैं जैसे कि Windows XP, Windows 7, Windows 8 और Windows 10 वगेरा Device Driver System Software की दूसरी एहम काटिगरी Device Driver है Device Driver basically hardware को physically manage करता है जिस तरह एक होटेल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए एक गाड़ी होती है जिसको कंट्रोल करने के लिए हमें Driver की जुरूरत पड़ती है इसी तरह Operating System बताता है कि Printer ने क्या प्रिंट करना है मगर असल में Printer से Print कराने का जिम्मेदार Printer का Device Driver होता है इसी तरह हर Device के अलेदा Device Software मौझूद है आएए अब हम Software की दूसरी काटिगरी को देखते हैं जिसे हम Utility Software कहते हैं इसको समझने के लिए भी हम होटेल की मिसाल देखते हैं जिस तरह एक होटेल में मुक्तलिफ चीजों को ठीक करने के लिए मुक्तलिफ लोग मौझूद होते हैं मसलिन बिजली में अगर कोई खराबी हो तो इलेक्टिशन होगा फरनिचर में रिपेरिंग के लिए कोई और लोग मौझूद होगे उसी तरह युटिलिटी सॉफ्ट्वेर भी ऐसी सॉफ्ट्वेर हैं जो कम्प्यूटर को मिंटेन करने के लिए समाल होते हैं मसलिन, स्कान डिस्क और अंटिवाइरस वगेरा जिसके बारे हमें आप अगले लेसन में पढ़ेंगे आप सिस्टम्स सॉफ्ट्वेर और युटिलिटी सॉफ्ट्वेर के बारे में तो जान चुके हैं आईए, अब हम आपको एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर के बारे में कुछ बताते हैं रोज मर्रा की जिन्दगी में अगर हम अपनी होटल वाली मिसाल पर दोबारा गोर करें तो हम देखते हैं कि हर काम को करने के लिए अलहता लोग मखसूस होते हैं मसलन रिसेप्शनिस्ट का काम आने वाले कस्टमर को गाइड करना और उनकी बुकिंग के मुताबिक उनको जगा फरहम करना है अकाउंट्रेंट का काम रोज मर्रा के लेंदेन की तफसीला दर्ज करना है इसी तरह एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर ऐसे सॉफ्ट्वेर होते हैं जिसके जरिए यूजर अपने रोज मर्रा के मुख्तलिफ काम आसानी से सरअंजाम दे सकता है एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर सॉफ्ट्वेर की सबसे ज्यादा इस्तमाल होने वाली किस्म है रोज मर्रा का हिसाब किताब करना, प्रेजंटेशन बनाना या कोई ड्रॉइंग बनाना भी अप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर के जरिए मुम्किन है अप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर में बहुत से सॉफ्ट्वेर चामिल है और ये नए नए software's market में दिन बे दिन आते भी रहते हैं यहां हम application software की कुछ मुशूर इक्साम की बात करते हैं Word Processes के माइनी अलफाज पर कुछ process करना है लहाज़ा ऐसे software's जो अलफाज या text पर कुई काम करते हैं उन्हें हम word processing software कहते हैं पहले वक्तों में type writer को इस्तमाल करके formal text यानी खतूत और memo type किया जाते थे word processing software किया जात के बाद computer को letters लिखने के लिए इस्तमाल किया जाने लगा word processor एक ऐसा software है जिसके जरीए keyboard की मदद से कुछ भी type किया जा सकता है और ना सिर्फ इसको type किया जा सकता है बलके अगर इसमें कोई गलती हो जाए तो उसको कागस पर print करने से पहले ठीक भी किया जा सकता है इसके इलावा इसे महफूज भी किया जा सकता है और बाद में जब चाहे इसे दोबारा देखा जा सकता है और तब्दील भी किया जा सकता है इसमें हमारी जरूरत के लिहाज से लिखाई को बड़ा या छोटा करने की सहुलत भी मौजूद होती है इसके इलावा आप इसमें लिखे हुए टेक्स्ट के स्पेलिंग्स भी चेक और ठीक भी कर सकते हैं अखबारात और असाइल वगेरा भी वर्ड प्रोसेसिंग के सॉफ्वेर के जरीए ही तयार किये जाते हैं आज कल इस्तमाल होने वाले एक मशूर वर्ड प्रोसेसर का नाम Microsoft Word है Spreadsheet Spreadsheet इन कागस की शीट्स को कहा जाता है एक अप्लिकेशन सॉफ्वेर है अकाउंट्स का काम करने वाले मैन्यूली यानि हातों से Spreadsheet तियार करते हैं इसको कम्प्यूटर पे भी किया जा सकता है जिसके लिए मुक्तलिफ सॉफ्वेर्स मौजूद है इन सॉफ्वेर्स को हम Spreadsheet Software का नाम देते हैं और कॉलम की शकल में होते हैं इनमें आदाद शुमार लिखते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं हर सेल का नाम उसके कॉलम और रो नंबर से मिलकर बनता है मसलन ये सेल बी कॉलम में है और रो फोर में है और इस तरह इसका नाम बी फोर होगा और फिर इन पर मुख्तलिफ फॉर्मूलाज लगाकर केल्कुलेशन्स कर सकते हैं मिसाल के तौर पर हमने ये चंद नमबर एंटर किये हैं अगर हम इन सब को जमा करना चाहें तो सेल्स के नामों की मदद से हम फॉर्मूला लिख सकते हैं और कीबोर्ट से एंटर प्रेस करने से रिजल्स देख सकते हैं अब अगर हम किसी सेल में वैल्यू बदलते हैं तो रिजल्ट भी खुद बखुद अपडेट हो जाता है अगर हम इनकी एवरिज निकालना चाहें तो वो भी मुम्किन है इस तरह के और बहुत से काम करने के लिए इसमें बने-बनाएं फॉर्मूला या फंक्शन्स मौजूद होते हैं इसमें इन्फॉर्मेशन को ग्राफ या चार्ट के जरिए दिखाने की सहुलत भी मौजूद होती है मसलन ये चार्ट पिछले पांच सालों में कम्प्यूटर इस्तमाल करने वाले अफराद की तादात को जाहिर कर रहा है इसके इलावा आप अपना काम महफूज या सेव कर सकते हैं और बाद में इसको दुबारा देख और तबदील भी कर सकते हैं ये सब काम आपको जिस स्प्रेडशीट सॉफ्ट्वेर के जविए दिखाई जा रही हैं उसका नाम Microsoft Excel है आईए अब हम एक और एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर को देखते हैं जिसे हम प्रेजेंटेशन सॉफ्ट्वेर को कहते हैं जिन्दगी में हमें कभी ना कभी अपने आईडियास को दुनिया के सामने लाने के ज़रूरत पड़ती है मसलिन आप अगर अपना कोई प्रोजेक्ट अपने ओफिस वालों या क्लाइंस को दिखाना चाते हैं या स्कूल में अगर आपको कोई काम दिया जाता है तो आपने उसे पूरी क्लास के सामने पेश करना होता है इसके लिए आप ब्लैक बोर्ड या वाइड बोर्ड का इस्तेमाल करते हैं या प्रोजेक्टर को यूज करके अपनी बात दूसरों तक पहुचाते हैं इस काम को तयार करके पेश करने में काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था कंप्यूटर सॉफ़वेर ने हमारी जिन्दगी बहुत आसान बना दी है और प्रेजेंटेशन सॉफ़वेर तयार किये गए हैं ये ऐसे सॉफ़वेर हैं जिनकी मदद से हम कोई information एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं इन सॉफ़वेर से तयार करदा प्रेजेंटेशन में लिखाई या टेक्स के अलावा आवाज और तसावीर पी शामिल की जा सकती हैं इस सॉफ़वेर के अंदर मुख्तलिफ information को अलहदा अलहदा pages पर लिखा जाता है जिनको slides कहा जाता है आप अपनी मर्जी से इन slides के रंग और अलफाज चेंज कर सकते हैं इस वक्त आप screen पर जिस presentation software को देख रही हैं उसका नाम Microsoft PowerPoint है जिस तरह बागी दो application software में किये गए काम को मैफूस किया जाता और बाद में देखा और तबदील किया जा सकता है इसी तरह presentation software में भी किया जा सकता है आप सोच रही होंगी कि इन तमाम software के साथ Microsoft का लफ़ज बार बार इस्तिमाल हो रहा है दरसल Microsoft एक बहुत मशूर software company का नाम है जिसके बनाए हुए बहुत से softwares आसानी से दस्तियाब है Summary इस लेसन में हमने सीखा कि software क्या होता है हमने software के मुक्तलिफ इक्साम, मसलन system software, utility software और application software के बारे में जाना इसके इलावा हमने देखा कि software किस लिए इस्तिमाल किया जाता है यानि ये क्या काम करता है